Grilinctus L cough syrup sukhi khansi में काम ली जाने वाली सबसे अच्छी सिरप है। ये सिरप पहले दिन पहली डोज से ही अपना असर दिखा देती है और काफ़ी जल्दी रिलीफ देखने को मिलता है। इसमें levocloperastine नाम का मेन कंटेंट होता है। इस सिरप की खास बात यह है कि ये सिरप दो साल के बच्चे से लेकर एडल्ट, ओल्ड एज सभी में बिल्कुल सेफ़ है और इसको लेने के बाद नींद भी नहीं आती है और इसके side effects भी दूसरी कफ सिरप्स के मुकाबले बहुत कम देखने को मिलते हैं। ये सिरप केवल sukhi khansi में ही दी जाती है, यानी खांसी के साथ अगर किसी प्रकार का बलगम नहीं आ रहा है और गले में बार बार खिचखिच हो रहा है, बार बार खांसी आ रही है, तो ये सिरप ऐसी कंडीशन में बहुत जल्दी रिलीफ करती है। sukhi khansi नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन, न्यूमोनिया, सर्दी जुकाम और अस्थमा के कारण हो सकती है। साथ ही ये सिरप आँखों से पानी आना, छींक आना, नाक से पानी आना और गले में इरिटेशन को भी ठीक करने में हेल्प करती है। ये सिरप 100 एम एल की कांच की बोतल में आती है, जिसकी प्राइस अभी एक सौ बयालीस रुपये है। levocloperastine की दूसरी ब्रांड्स की कफ सिरप भी आपको मार्केट में मिल सकती है, जैसे लूपीटस, जीरोटस, अल्टीटस, एरोडिल, एलपी या फिर इसके अलावा और भी कई ब्रांड्स आपको मिल सकते हैं। ग्रिलिंक्टस एल में पाया जाने वाला levocloperastine एक अलग तरह का कंटेंट है जो दूसरी कफ सिरप्स में नहीं होता है। levocloperastine एक कफ सप्रेसेंट है जो ब्रेन में पाए जाने वाले कफ सेंटर की एक्टिविटी को कम करता है और लंग्स में कफ रिसेप्टर्स की एक्टिविटी को भी कम करता है, जिससे खांसी में जल्दी रिलीफ मिलता है। डोज की बात करें तो इस सिरप का डोज केवल डॉक्टर की सलाह से ही लें, बिना डॉक्टर की सलाह के इस मेडिसिन को नहीं लें। इस सिरप को लेने के बाद कुछ सामान्य side effects भी हो सकते हैं, जैसे चक्कर आना, थकान रहना, सिर दर्द होना, नोजिया, वॉमिटिंग होना या फिर मुंह में सूखापन रहना। अगर आपके मुंह में सूखापन हो रहा है तो बार-बार पानी पिएं। इस सिरप का यूज़ वेट कफ यानी बलगम वाली खांसी में बिल्कुल नहीं करें और अल्कोहल के साथ भी इस सिरप का यूज़ नहीं करें। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स भी डॉक्टर की सलाह से ही लें। लीवर और किडनी डिजीज़ के जो पेशेंट्स हैं वो भी डॉक्टर की सलाह से ही इस सिरप का यूज़ करें। तो ये थी जानकारी grilinctus L cough syrup के बारे में। अगर जानकारी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य और दवाइयों से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.